हेलो स्टूडेंट्स, पिछले वीडियो में हमने टर्टल्स जो पोएम थी वो पढ़ी। अभी इस वीडियो में हमें अगला पेज पढ़ना है, इसलिए हमें कोर्स बुक का ही बुक निकालना है। ओके, तो पेज नंबर सेवन पे हमें सबसे पहले आना है। उसमें हमें अगला topic दिया है one many. Okay, look around you children, you will find many things in your classroom. There may be one blackboard but there are many desks. There may be one door but there are many windows. अगर आपने आपके क्लासरूम में देखा होगा तो आपके क्लासरूम में सिर्फ ब्लैक बोर्ड एक ही होता है जिस पे आपकी मिस लिखती है। ओके, लेकिन आपके जो बैठने के डेस्क होते हैं वो बहुत सारे होते हैं। ओके, तो वन ब्लैक बोर्ड और मेनी डेस्क। ओके, तो वन और मेनी, मेनी मतलब बहुत सारे। ओके, और वन मतलब only one. Okay, there may be one door but there many there are many windows. अभी आपको आ, पता होगा कि आपका जो क्लासरूम होता है उसको एक ही दरवाजा होता है और विंडोज मतलब जो खिड़कियां होती है वो बहुत सारी होती है। Did you notice that when talking about more than one thing we use the letter S after its name? आप अभी हम इस topic में ये पढ़ने वाले हैं कि एक को सिर्फ सिंगल वाले को क्या बोलते हैं और मेनी जो बहुत सारे होते हैं उनको हम एस लगाते हैं या नहीं। Okay, let us see some examples from the lesson. Okay, तो ये हम मजे से पढ़ेंगे अभी क्योंकि ये बहुत ही इजी है, आपको जल्दी से समझ में आ जाएगा कि मैं आपको क्या बताने वाली हूँ, वन और मेनी कैसे होते हैं। ओके, तो ये जो है ये एक टर्टल है। ओके, ओनली वन टर्टल। और ये ये जो आपको दिखाई दे रहे हैं ये कितने टर्टल हैं? One two three four five. कितने हैं? फाइव टर्टल्स है। तो वन टर्टल का, का स्पेलिंग हम सिर्फ इतना ही लिखेंगे, T U R T L E turtle. लेकिन अगर बहुत सारे मतलब एक से ज़्यादा कोई चीज हो, टर्टल्स हो, तो उनको हम T U R T L E S लगा देंगे बाद में। ओके बच्चों, देखा आपने, बहुत ही ज़्यादा इजी है। अगर एक होगा तो उसका नाम वैसे ही लिखना है, अगर बहुत सारे होंगे तो उनको लास्ट में एस लगाना है। ओके, नेक्स्ट जो आपको दिखाई दे रहा है वो एक लड़की है, तो नीचे लिखा है F R I E N D friend. लेकिन ये तो तीन है, एक दो तीन है, तो F R I E N D S लगा दिया हमने। लास्ट में क्या लगा दिया, लगा दिया उसके एस लगा दिया, क्योंकि ये एक था और ये मेनी थे। ओके, वन के लिए कुछ नहीं लगाना है, मेनी के लिए सिर्फ एस लगाना है। ओके, In the same way there are a few things for which you have to use ES, okay, after their names. जैसे हमने एस की प्रैक्टिस की, एस के examples देखे, वैसे ही हमें ई एस भी लगाना है। अभी आपको यहाँ पे एक ही बस दिखाई दे रही है, ओके, तो हम यहाँ पे लिखेंगे सिर्फ बी यू एस बस, लेकिन यहाँ पे आपको एक से ज़्यादा मतलब दो बस दिखाई दे रही है, तो इसको हम बोलेंगे बसेस, ओके, वन बस और मेनी बसेस, ओके। जैसे यहाँ पे था वन टर्टल मेनी टर्टल्स, बस डिफरेंस ये है कि यहाँ पे सिर्फ एस लगाया था और यहाँ पे हमने ई एस लगाया है, ओके। वन बस के लिए only B U S bus और मेनी बसेस के लिए B U S E S buses, okay. तो यहाँ तक तो आपका क्लियर हो गया होगा। अभी नेक्स्ट हमें देखना है, ये जो है यहाँ पर एक ही बॉक्स है, बी ओ एक्स बॉक्स, और यहाँ पे एक से ज़्यादा दिख रहे हैं, एक दो तीन चार, इसको हम बोलते हैं, बोलेंगे वन बॉक्स और यहाँ पे मेनी बॉक्सेस, ओके। तो यहाँ पे बॉक्स को हम ई एस लगा देंगे तो ये हो जाएगा बॉक्सेस, ओके। तो ये भी एग्जाम्पल आपको समझ में आ गया, वन बॉक्स और मेनी बॉक्सेस, ओके। नेक्स्ट हमें देखने हैं एप्पल्स के एग्जाम्पल। अभी वन एप्पल को बोलते हैं वन एप्पल और मेनी एप्पल्स को बोलते हैं many apples. One apple many apples. ये है cow, C O W cow, one cow many cows. Last में हम क्या लगा रहे हैं, एस लगा रहे हैं, ओके। यहाँ पे है वन पेन मेनी पेन्स, यहाँ पे भी एस लगा दिया। वन रैट मेनी रैट्स, यहाँ पे भी क्या लगा दिया मेनी को, ज्यादा अगर संख्या हो तो उसको क्या लगाएंगे, एस लगाएंगे। अभी ये वाले एग्जाम्पल में है वन ब्रश मेनी ब्रशेस, तो इसको क्या लगाया हमने, ई एस लगाया, ओके। यहाँ पे है one mango many mangoes, okay. तो मैंगो को क्या लगा दिया, ई एस लगा दिया, तो मेनी मैंगोज हो गए, ओके। नेक्स्ट है वन ग्लास मेनी ग्लासेस, यहाँ पे भी क्या लगा दिया हमने, ई एस लगा दिया। वन फॉक्स मेनी फॉक्सेस। इस तरह से हमने सारे एग्जाम्पल एस और ई एस के बहुत ही अच्छे से समझ लिए। तो अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ इसको लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल बटन पर क्लिक करना मत भूलिए, ताकि आपको मेरे सारे videos ऐसे ही मिलते रहे और मैं आपकी मदद हमेशा ऐसे ही करती रहूँ। ओके, तब तक के लिए बाय बाय।